सागर जिले की बीना रिल्वेश्टेशन के एक नंबर प्लेटफॉर्म के पास लाल पुल पर डाले गए कच्री में अचानक से आग लग गई आग बढ़ती देख सफाई कर्मचारियों ने ततकाल हाइटन लाइन की मदद से आग पर काबु पाया जानकारी के अनुसार जियारपी थाने के सामने एक नंबर प्लेटफॉर्म से सटकर डाले गए कच्री में आग लग गई आग देजी से बढ़ता देख सफाई कर्मचारियों ने ततकाल हाइटन लाइन चालू करके आग को बचाया इस दोरान आग करीब 30 फीट आगे बढ़ गई थी इस समय यदि एक नमर प्लेटफॉर्म पर कोई ट्रेन होती तो बड़ा हादसा हो सकता था आग लगने की जानकारी मिलने के बाद भी रेलवे का कोई भी अधिकारी आग लगने के बाद मौके पर नहीं पहुँचा बलकि सफाई कर्मचारियों ने ही अपनी सूजबूट से आग पर काबू पा लिया दरसल सफाई कारे के बाद जो भी कच्रा निकलता है उसे विधिवत रूप से कच्रा डंप में डाल कर उसे ट्रेचिंग ग्राउंड भीजना पड़ता है लेकिन सफाई कर्मचारियों ऐसा नहीं करते और कच्रे को जी आरपी थाने के सामने डाल देते है आशंकर जदाई जा रही है कि इस कच्रे में भी किसे ने आग लगाई है अटाई जाने अटाई जाने अप्साइग जाने हैं ओने इवं चान्दी के आबुशडो की अनुपम शंकला लक्षमी नराण्ड ज्वेलर्ड संबून हॉलमार्ग ज्वेलरी एंटी, कुंदर, ओल्की, इटलियन ज्वेलरी आईजी आई द्वारा प्रमाडे टाइमाइंड ज्वेलरी एबम राशुरत ने हमारा पता है मेडिकल कॉलेज के आगे तिली रोट सागर